Welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने employment चैप्टर को आगे बढ़ाने वाले हैं और उसमें काफी इंपॉर्टेंट डेटा आज हम देखेंगे, यानी कि employment के बारे में हमारे देश में जो डेटा पब्लिश हो रखा है 2011-12 का, उसे आज हम देखने वाले हैं गाइस, जिससे आपको काफी सारी चीजों की नॉलेज मिलने वाली है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। हमने employment कितने टाइप की देखी थी गाइस? दो टाइप की। एक था self employment, जिसमें आप अपने रिसोर्सेज यूज करते हो और काम को करते हो। दूसरा था हमारा wage employment, जिसमें हम दूसरे के लिए काम करते हैं और वो हमें इन रिटर्न सैलरी या वेजेस देता है, राइट। अब जो self employment है वो तो अपने में एक ही टाइप की होती है, लेकिन wage employment दो टाइप की होती है। First one is the regular worker, जिसे हम रेगुलर सैलरीड वर्कर भी कहते हैं, जिसमें हम हमें बहुत सारे मतलब जॉब्स के साथ साथ हमें बहुत सारे अदर बेनिफिट्स भी मिलते हैं, यानी कि सैलरी तो मिलती ही है लेकिन सोशल सिक्योरिटी मिलती है आपको। जब आप जॉब छोड़ दोगे तो पेंशन मिलती है, आपका पीएफ कट रहा होता है, तो बहुत सारे अदर बेनिफिट, जैसे आपको लीव का बेनिफिट मिलता है कि छुट्टी ले लेते हो तो भी आपको पेड सैलरी दी जाती है। तो वो सारे बेनिफिट्स जो होते हैं वो रेगुलर वर्कर में मिलते हैं, जिसमें गवर्नमेंट के लॉज अप्लाई हो जाते हैं, ठीक है, उन्हें हम रेगुलर सैलरीड वर्कर कहते हैं। लेकिन इसके अलावा गाइस जो कैजुअल वर्कर होते हैं, तो कैजुअल वर्कर कौन होते हैं गाइस? कैजुअल वर्कर होते हैं जिसमें हमें जब तक हम काम कर रहे हैं हमें इनकम मिलेगी, लेकिन जैसे ही आप काम छोड़ोगे आपको इनकम बंद हो जाती है। जैसे हम प्राइवेट जॉब्स में हमारे साथ होता है, उधर हमें कोई other benefit, social security benefit नहीं मिलता, ठीक है, कि आपने जॉब छोड़ दी तो आपकी पेंशन लग जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। जब तक आप काम कर रहे होते हो तब तक पैसा मिलता है, काम छोड़ते हो तो पैसा आना बंद हो जाता है। लेकिन रेगुलर वर्कर में आपको पता है कि अगर आप एक महीने दो महीने की लीव भी ले लेते हो तो भी आपको सैलरी घर पर आ रही होती है, ठीक है। अब हमारे देश में गाइस इसका डेटा किस तरीके से लोग किस किस सेक्टर में, यानी कि किस employment में अपने आप को लेके गए हैं, तो self employment में अगर हम बात करें तो टोटल जो हमारी वर्कफोर्स है जो काम कर रही है 52% अपना काम कर रही है। उसके अलावा सिर्फ 18% है जिनकी ये नौकरी लगी है जहाँ पे उन्हें इतने सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, और बाकी के 30% लोग वो हैं गाइस जिन्हें जॉब तो कर रहे हैं बट अदर बेनिफिट्स नहीं मिल रहे, ठीक है। इसके अलावा अगर इसी डेटा को हम अर्बन और रूरल के बेसिस पर देखें तो सबसे ज्यादा गाइस self employment अर्बन और रूरल एरियाज में दोनों ही चीजों की है, क्योंकि हमने देखा हमारे आधी से ज्यादा जनसंख्या अपना काम कर रही है, यानी कि जो लोग काम कर रहे हैं उसमें सबसे ज्यादा लोग अपना काम कर रहे हैं। तो 43% अर्बन एरिया में और रूरल एरिया में 56% लोग हैं जो अपना काम कर रहे हैं।
उसके बाद अगर हम बात करें कैजुअल वर्कर्स की, यानी कि जो किसी के अंडर काम करते हैं बट उन्हें अदर बेनिफिट्स नहीं मिलते, तो अर्बन एरिया में 15% हैं जो कैजुअल वर्कर्स हैं। इसके अलावा रूरल एरिया में इसका अमाउंट काफ़ी ज़्यादा है, दैट इज 35%। अगर हम बात करें रेगुलर सैलरी की तो अर्बन एरिया यानी कि शहरों में ऐसी नौकरियां ज़्यादा है जहां पे आपको बेनिफिट्स मिलते हैं, सरकारी नौकरियां बहुत ज़्यादा है जहां पे आपको ये बेनिफिट्स मिलते हैं, या इसके अलावा और नौकरियां जहां पे ये बेनिफिट्स मिलते हैं, कहां पर? अर्बन एरिया में। अर्बन एरिया में 42% गाइस इसका आंकड़ा है जहां पर रेगुलर सैलरीड है। लेकिन अगर हम बात करें रूरल एरिया की, वहां पे सिर्फ रेगुलर सैलरीड वर्कर कितने हैं? 9%, यानी कि रूरल एरिया में कम है। ठीक है, इसके बाद गाइस मेल और अगर फीमेल की बात करें हम लोग कि आदमी लोग और औरतों में कौन किस काम में ज़्यादा इन्वॉल्व है, तो हम देखेंगे अगेन सेम परसेंटेज ज़्यादा है किसमें, self employment में, क्योंकि self employment का आंकड़ा ऑफकोर्स ज़्यादा है। तो चाहे वो मेल है चाहे फीमेल है, चाहे लेडीज काम कर रही है या जेंट्स काम कर रहे हैं, वो मेल वो किस सेक्टर में ज़्यादा है? self employment में। कितने? 51% मेल काम कर रहे हैं एंड फीमेल्स जितनी भी काम कर रही है उनमें से आधी से ज़्यादा 56% सेल्फ एम्प्लॉयड यानी कि अपना काम कर रहे हैं। उसके बाद अगर हम बात करें रेगुलर सैलरीड वर्कर में तो मेल 20% लगे हैं, जबकि फीमेल जो लगे हैं वो सिर्फ 13% है। 13% फीमेल्स हैं जिनको ऐसी सिक्योरिटी वाली जॉब मिल रखी है। उसके बाद गाइस कैजुअल वर्कर की अगर हम बात करें तो 29% मेल लगे हैं और फीमेल 31% है कैजुअल वर्कर में। ठीक है, तो ये डाटा ऑफ कोर्स इसी से रिलेटेड है, इसी से निकाला गया है कि भैया पहले कितने लोग हैं, अब इनमें से आदमी औरतों को छांट दो, कौन किस सेक्टर में ज़्यादा काम करता है। अब हम बात करेंगे गाइस थ्री सेक्टर की। तीन सेक्टर हम बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं, primary, secondary, tertiary sector. Primary sector कौन होता है, कौन सा होता है, मतलब जो एग्रीकल्चर से जुड़ा होता है, राइट, जो जमीन से जुड़ा हुआ है। और सेकेंडरी जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से जुड़ा है। टर्शरी जो सर्विस सेक्टर से जुड़ा है, जैसे बैंकिंग सर्विसेज, ट्रांसपोर्ट सर्विसेज, ये जो सर्विस सेक्टर है वो टर्शरी सेक्टर में आता है, राइट। हमारे देश में जो वर्कफोर्स है यानी कि जो employment है सबसे ज्यादा जो है वो प्राइमरी सेक्टर में, यानी कि आज भी हम लोग खेतों से जुड़े हुए हैं और टोटल परसेंटेज 48.9% है। इसके अलावा बात करें गाइस सेकेंडरी सेक्टर, यानी कि हमारा सेकेंडरी सेक्टर में हमारी इन्वॉल्वमेंट कम है, दैट इज 24.3%, जबकि टर्शरी में उससे थोड़ी सी ज्यादा हो गई, 26.82% का लगभग फर्क है टर्शरी सेक्टर में हम सेकेंडरी से ज्यादा है। अब एक देश की डेवलपमेंट तब पता चलती है गाइस जब ये वाला प्राइमरी सेक्टर से लोग ट्रांसफर होकर सेकेंडरी एंड टर्शरी में आते हैं, क्योंकि ये कहा जाता है कि भाई जो प्राइमरी सेक्टर है वहाँ पर हमें high tech machines and all use करनी चाहिए और उस सेक्टर पर हम कम employment करके वो वर्कफोर्स को हमें कहाँ लगाना चाहिए अपने सेकेंडरी एंड टर्शरी सेक्टर में, बिकॉज ये मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है। यहाँ पर जो प्रोड्यूस होगा वो हमारे फर्दर कैपिटल गुड्स अगर हम प्रोड्यूस करते हैं तो वो आगे हमारे देश में काम आएंगे चीज़ों को बनाने में, ठीक है। तो लेकिन अभी हालांकि हम लोग कहाँ पे सबसे ज़्यादा जुड़ रखे हैं, प्राइमरी सेक्टर में ही जुड़े हैं। अब इसके बाद अगर हम बात करें गाइस यही तीनों सेक्टर्स को रूरल और अर्बन एरिया के हिसाब से मैं अगर आपसे बात करूं तो देखो गांव में सबसे ज़्यादा प्राइमरी सेक्टर चलता है, तो रूरल एरिया में सबसे ज़्यादा प्राइमरी सेक्टर है, 64.1% रूरल एरिया की पॉपुलेशन यानी कि employment जो है वो प्राइमरी सेक्टर पर है, जबकि अगर सेकेंडरी में सिर्फ 20.4% है एंड टर्शरी में उससे भी कम लोग काम करते हैं 15.5%। तो आपको पता ही है कि रूरल एरियाज में इतनी ज़्यादा कंपनीज नहीं होती, वहाँ पे खेत ज़्यादा होते हैं, वहाँ पे खेती ज़्यादा करी जाती है, क्योंकि हमारे देश में 70% एरिया जो है वो रूरल एरिया है, राइट। तो उस हिसाब से वहाँ पर प्राइमरी सेक्टर पर ज़्यादा काम किया जाता है। अगर हम बात करें अपने अर्बन एरिया की यानी कि शहरों पर, तो शहरों में गाइस खेती कहाँ हो रही है, कहीं नहीं दिखती हम लोगों को, तो 6.7% ही है बस प्राइमरी सेक्टर। और अगर हम बात करें सेकेंडरी सेक्टर की तो 35% है, जबकि सर्विस सेक्टर ऑलमोस्ट 58.3% हमारा अर्बन एरिया में पाया जाता है, यानी कि सर्विस सेक्टर में ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है अर्बन एरिया में, राइट। इसके बाद गाइस सेम ही चीज़ आपके मेल और फीमेल के बेसिस पर डिसाइड, अ, डिवाइड करी गई है कि कितने आदमी लोग primary, secondary and tertiary sector में और कितनी औरतें प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी सेक्टर में हैं। तो प्राइमरी सेक्टर में 43.6% मेल है, जबकि लेडीज उनसे ज़्यादा प्राइमरी सेक्टर में काम कर रही है 62.8, ठीक है। सेकेंडरी सेक्टर में अगेन आदमी लोग ज़्यादा है 25.9, आदमी लोग ज़्यादा है, पहले में औरतें ज़्यादा थी, अब आदमी लोग ज़्यादा है, जबकि यहाँ पर औरतें लोग सेकेंडरी सेक्टर में कम हैं एंड टर्शरी सेक्टर में तो और भी ज़्यादा 17.2% ही है, जबकि जेंट्स की अगर हम बात करें तो वो 30.5% है। तो मेल एंड फीमेल के बेसिस पर ये डेटा गिवन है गाइस, जो कि आपको समझ में आना बहुत ज़रूरी है, जिस पे लॉजिक लगाना आपको बहुत ज़रूरी है कि कहाँ पर, अब ये बहुत लॉजिकल बात है कि भाई गांव में खेती ज़्यादा होती है तो प्राइमरी सेक्टर में इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा है, जबकि अगर हम शहरों में बात करें तो टर्शरी सेक्टर ज़्यादा होगा क्योंकि वहाँ पे खेती इतनी नहीं होती है। तो लॉजिकल डेटा है पूरा का पूरा, लेकिन पता होना हम लोगों को ज़रूरी है क्योंकि हमारे एग्जाम्स में इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। तो आई होप गाइज ये वीडियो आपको समझ आई होगी, और अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.